अग्ति तबहुत को शेंद दुकान साड़ी को अपर एक हमारे साथ चंद्र मंधी भी है और से मीरे अलिक और देख सकते हैं यहां पर एक साड़ी का दुकान माननोहरा शाड़ी करके यहां पर एक गौम्धा आती है और मालकीं की तरह अंदर में घुज जाती और बैठे रहते हैं इसे करके एक वीडियो बहुत ही ज्यादा वायराल हो रहा है देख सकते हैं कुछ ईस तरीकत से हैं दुकान यहां पर एक दूकान है शारी कर दुकान है तुभी मैं पौँचा हूँ यहां पर पर पंद्री में और दुकान में खोरेन ही परर दो कारऊ हैं देख सकते यहीं दुकान है चलिए दोस्तों अंदर घुषते हैं इस खबर के बारे में आप लोग एटुज जान करी देते हैं हो सकते हैं गव मात भी आया होगा और उनके मालिक भी होगा तो बात करने कोशिज करेंगे कुछ इस तरीका से है दुकान के आसपास कसी कुछ इस हैं देख सकते हैं कितना लोग आहने नुज वाले भी आएं पूरा आप पर सब कावार कर रहे हैं हुआ है और पूरी तरी कर शेहां सीन आप लोग देखा रहें तैस्व एस साड़ी का दुकान है बहुत दिन हो गया है यहां पर शाड़ी कानश है और एक कस्टमर लोग भी करेंगे इस घटनक बारे में इस वीडियो गवारे में देख सकते कुछ इस तरी कर सीन है जुकान का इंदर कर सीन है और हाँ पर कि एक ओपर में लच्पी जी करने वहां से पसुच चाहते एक कुछ यहां पर इंगा मता का फोटो है कि सकते पदम भी यहां पर है पदम डाक लिया वीडियो में आप लोग देखे होंगे बहुत ही ज्यादा वायराल हो रहा है भी सोचल मीडिया में बड़े बड़े न्यूच चैलन में पुरी तरीकत साया हुआ है दुकान राइपूर के पंडरी के है और आप लोग देखा रह नहीं हां कहसीन देख सकते हो ही रोज जाते है और और आज भी यहां पर हुआ हो ही रोज मार्पीन पर हो सांधान में चला जाती है पूरा जार है और आप लोग देखा रहे हैं गहले हैं कि पुरा Καιर्थ एक थर्वाजा खुल नहीं फिर अपने दुकान खोल रहेहां देखो देखो एक यह देख सकते हैं हाप पूरा साक्षाद भगवान देखो पूरा बैठी हुए दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर गौमाता आज चुकी है और आप लोग देखा रहे हैं एक दम बहुत ज्यादा वीडियो आप लोग भी देखे होंगे वाइरल भी हो रहा है बहुत ज्यादा देखो पदम सर्थ दुकान का मालिक है अधिकर मालकीन का दोस्तों हमारे साथ चंद्रमणी भी है और चंद्रमणी के मालिक करिस्मा से कम नहीं है ऐसा लग रहा है कितना फिल हो रहा है कितना इनर्जी आ गए यह एक ऐसा प्रेम का माहल है गाए जो है वो सिर्फ समझ लीजिए कि गाई नहीं है यह गौम आता है और जो गौम आता है वो 33 कोटी देव देवी का एक अंस है और आज यह जो दुकान के अंदर स्वेम द्वार खोल के आती है निश्चित तोर पे मैं अपने आपको बहुत भागिशाली मानता हूं कि 33 कोटी देव देवी का समुह एक गाई के स्वरूप में एक जंगदंबा के स्वरूप में महालक् अदरन तो आप कर सकते हैं अच्या गौम अधाजी एक्षोली अपनल खाती है इस लिए पल यह नहीं आती है यहां बड़ी मस्ती से बड़ी भकती से बड़े आनन से और यह बैटे रहेी अब जब इसकी मर्जी और तब जैजीनें सबको, पहले तो यह है कि इस गौमाता के प्रभाव से जो मैं गौ अर्क ले रहा हूँ अभी, मैं ब्रेस्ट कैंसर का पैसेंट हूँ और 2021 में मेरा उपरेशन हुआ था, ब्रेस्ट कैंसर का, उसके पहले से यह गौमुत्र जैसी डिटेक्ट हुआ की कैंसर है 2024 में भी, उसमें भी मुझको कोई भी पैंसर की गठाने आगे नहीं बढ़ी नो डिटेक्ट हुआ, और मैं एकदम स्वस्त हूँ, और स्वस्त हूँ, कि मैं कोई भी हमारी धार्मिक क्रियाएं होती है, हाट दिन का प्रुश्टन महाँ पर वह है, जिसमें जहाँ जहाँ सा प्रतिकमन, उसके बाद दोपहर को भक्ति, ऐसा रात को प्रभु भक्ति, ऐसा प्रती दिन का कारिकम रहता है, वो पूरा एकदम बिना किसी रोक्तों के, बिना मेरे को कोई बाधा नहीं पहुंची, और स्वस्त रुप से मैंने इसको पूरा किया है, सत परसित, मतला बेनी फिट मिला आपको कैसे, बिया गौस अरक्षण को लेकर क्या आप मतला वो जागरुक्ता कर रहे हैं आने में, गौस अरक्षण को लेकर मैं, बैसे तो हमारी मनोहर गौशाला, खेरागड, 36 गड़ में चल रही है, गौस अरक्षण के लिए मैं सबको दे दिये, हिरे मोती भी दे दिये, तो भी वो अपना जीवन आने वाले 30-40 साल बाद नहीं जीवन यापन कर पाएंगे, क्योंकि वो खाएंगे तो ग्रोटी, दाल, चावल, गेहूं, दाल जो अन है वो खाएंगे, और अगर आज की व्यवस्ता जैसे चल रही है, वैसी अ कहा जाता था, आज गाय को जो पशू या अमारा बोलते हैं, उनके लिए संदेश दे रहा हूं, कि वापस गाय को धन, गोधन मानना पड़ेगा, और इस धन की रच्छा करनी पड़ेगी, जब हम अपने बच्चों को जो विरासत में धन देंगे, और साथ में गोधन गरहन करेगी, भारत से बाहर से जो दवाईयां आयात होती है, वो कम होगी, निश्चित तोर पे ये एक है, मगर ये 33 कोटी ही है, ये संदेश मैं जन जन को देना चाहता हूं, और मीडिया के धन्यवाद भी देना चाहता हूं, कि आज आप सभी यहाँ पे, मतलब मीडिया म से भरी हुई है, मेरे को बहुत खुशी है कि मीडिया ने बिना स्वार्त के, क्योंकि देखिए आपका प्रफेसन है, यहाँ आपको इस धरती पे कुछ में मिलने वाला नहीं, इस वीडियो से, जो भी मिलेगा आपको उस दुसरे युग में मिलेगा, लेकिन आप जो ये कर सुद्ध भूमी का निभाएं, जै जिनेंद्र, जै गौमाता, जै जवाब, बहुत बहुत धन्यवाद भी है, तो देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर गौमाता बैठी हुए है, उनका मालिक भी है, यहाँ पर पुली तरीका स्रोज आता है, साथ साल से सिलसीला लगातार ज घर जऋए भी है, यहाँ औहाँ सीजिया ओ Attी है.